So hey guys welcome back to the channel. आज आप लोगों के लिए एकदम एक्सक्लूसिव मैं वीडियो लेके आ चुका हूँ, जिसमें आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ मोस्ट अवेटेड कार 2020 hyundai i20, जिसका हम एक TEST DRIVE वीडियो शेयर करने वाले हैं। ये गाड़ी मैंने टॉप वेरिएंट चलाया था, ASTA ऑप्शनल 1.2 मैनुअल ट्रांसमिशन वाली, टर्बो वाली नहीं है। स्पेशली हर कोई बंदा अगर परचेस करने जाएगा तो मेरे हिसाब से मैनुअली करेगा। अगर जिनको टर्बो करनी है तो बता देना, कोशिश करूँगा अगर टर्बो की मेरे को TEST DRIVE मिल सकी, कोशिश करूँगा जल्दी से जल्दी आप लोगों के लिए लाने की। वेल, अगर हम इस गाड़ी के बारे में बात करें तो इसके अंदर हमने देखो फीचर वाइज इसके अंदर कोई दिक्कत नहीं, आपको सब कुछ भर भर के मिलेगा। मगर मैंने जैसे इस गाड़ी को चलाया, चलाने के बाद कुछ चीज़ें मैंने फील करी। सबसे पहली चीज़ भाई विजिबिलिटी, आपको बोनट गाड़ी के अंदर से बिल्कुल नहीं दिखेगा और एक प्रीमियम हैचबैक है तो इसके अंदर एक्सपेक्टेशन भी करनी इस चीज़ की गलत है कि आपको बोनट दिखेगा। मगर ये कि अगर मैं विंडशील्ड से फ्रंट के व्यू के बारे में बात करूँ तो भाई इजीली आप लोगों को पूरा फ्रंट का व्यू दिख जाता है। आपको ईजिली आइडिया आप लगा सकते हैं कि आपकी गाड़ी किस जगह पे चल रही है, आप किस डायरेक्शन में चला रहे हैं, कितनी जगह में आपकी गाड़ी टर्न हो जाएगी, तो वो सब चीज़ें आपको इसके अंदर एकदम ओके रिपोर्ट मिलेगी, उसकी आपको कोई टेंशन नहीं है। अब बात आती है क्लच की और ब्रेकिंग की। स्पेशली भाई मैं क्लच के बारे में बताऊँ, लिटरली मैं अपनी बलेनो ड्राइव करके गया हुआ था, मेरे घर से अराउंड 50 किलोमीटर है, तो मैं लगभग एक डेढ़ दो घंटे से अपनी गाड़ी चला रहा था। और जब मैंने i20 के ऊपर शिफ्ट कर, शिफ्ट करा तो भाई लिटरली भाई मुझे फ़र्क महसूस हुआ, पता चला कि हाँ भाई मारुति कितना पीछे है इस चीज़ में HYUNDAI से। भाई क्लच का जो रिस्पॉन्स था अमेजिंग, अल्टीमेट था, एकदम बहुत ही ज़्यादा स्मूथ था। ब्रेकिंग की अगर बात करी जाए तो भाई मैंने ब्रेक्स भी लगा के देखे, ब्रेक भी एकदम ईजिली लग रहे थे, गाड़ी हाई स्पीड पे भी काफ़ी ज़्यादा स्टेबल थी। आगे आपको चला के दिखाऊंगा 120, 110, 125 तक भगाई आपके भाई ने एकदम दबा के, मगर केयरफुली चलाई थी, हाईवे था इस वजह से चलाई थी क्योंकि टेस्टिंग पर्पज़ से। और बाकी अगर इसके अंदर मैं गियर शिफ्टिंग की बात करूँ तो भाई गियर शिफ्टिंग भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया तरीके से हो रही थी। नॉर्मली 5 स्पीड की मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ आती है, 1.2 लीटर का इंजन है जो कि 84 पी एस की पावर निकालते हैं, 83 84 के आसपास ही है। काफ़ी लोग कह रहे थे कि ये इंजन थोड़ा सा अंडर पावर है, चलाने में मज़ा नहीं आएगा या फिर रिलायबल नहीं रहेगी गाड़ी। तो भाई मेरे को ऐसा कुछ नहीं लगा इसके अंदर। बस मेरे को थोड़ा सा एक चीज़ का प्रॉब्लम लगा, जब मैं गाड़ी को चला रहा था, मैं एक्सेलरेशन कर रहा था, गियर शिफ्टिंग हो रही थी, उसके बाद जो आर पी एम थे ना वो थोड़ा डाउन होने में 1 या 2 सेकंड का बीच में जर्क खा रहे थे। It means अगर मैंने फर्स्ट गियर डाल के एकदम हाई रेव करा तो उसके बाद आरपीएम डाउन होने में हल्का सा टाइम ले रहे थे। हो सकता है कि TEST DRIVE व्हीकल है इस वजह से इस कार के अंदर ऐसा कुछ प्रॉब्लम हो, मगर जब आपको गाड़ी हैंड ओवर करी जाएगी, जब आपको डिलीवरी के बाद दी जाएगी तो एकदम ओके रिपोर्ट करके दी जाने वाली है। मैंने इस वीडियो के अंदर ही गाड़ी का क्रूज़ कंट्रोल भी चला के देखा था, प्लस इसका जो बॉस का म्यूजिक सिस्टम है उसको भी प्रॉपर पंजाबी गाना चलाया था, जो आप लोग अगर सुनना चाहो तो मेरे इंस्टाग्राम पे आ जाना, वहाँ पे उसकी क्लिप आपको देखने के लिए मिल जाएगी। अब यहाँ पे बात आती है गाड़ी के स्टीयरिंग वाइज, या फिर मैं बात करूँ गाड़ी के स्टीयरिंग के हिसाब से मेरे जो हाथ थे या फिर मेरे जो थंब थे उनसे मैं कितने बटन्स को कितना कंट्रोल कर पा रहा था। तो भाई देखो स्टीयरिंग का जो रिस्पॉन्स था भाई वो अल्टीमेट था। अगर आप स्लो स्पीड पे हो तो भाई एकदम बटरी स्मूथ, स्पीड आपकी 20, 25, 30 से ऊपर जाएगी तो भाई आपका स्टीयरिंग व्हील में वेट आ जाएगा, आपको महसूस होने लगेगा कि हाँ गाड़ी काफ़ी ज़्यादा स्टेबल है। आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है कि आपको कुछ स्टीयरिंग में ऐसा लगे कि मतलब पहले लाइट है तो हाई स्पीड पर भी लाइट रहेगा तो एक्सीडेंट के चांस बन जाएंगे।
ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। अगर आप में से कोई बंदा क्रूज़ कंट्रोल को काफ़ी ज़्यादा यूज़ करता है, उनका हाईवे पर रन काफ़ी ज़्यादा है, तो उन लोगों के लिए एक अच्छी चीज़ बता देता हूँ। अगर आप कम स्पीड पर क्रूज़ कंट्रोल लगा के अपनी अच्छी माइलेज निकालना चाहते हैं तो i20 के अंदर आप लोग जैसी ट्वेंटी की स्पीड क्रॉस करेंगे आप क्रूज़ कंट्रोल को एक्टिवेट कर सकते हैं। जिसके अंदर आप लोगों को सबसे बढ़िया चीज़ क्या मिलेगी कि आप लोग जैसे बीस की स्पीड प्लस करो, क्रूज़ कंट्रोल का सिर्फ एक बटन दबा दो, आपका क्रूज़ कंट्रोल लग जाएगा। और अगर आप लोग वहीं पे एक्सेलरेशन करेंगे तो आपकी गाड़ी ऊपर को स्पीड तो बढ़ेगी, आपका क्रूज़ कंट्रोल नहीं हटेगा। आप जैसे ब्रेक पेडल दबाएंगे आपका क्रूज़ कंट्रोल हट जाएगा। ये काफ़ी अच्छी चीज़ है, मगर यहाँ पे मेरे को कुछ चीज़ों में कमियाँ भी लगी, जैसे कि इसका इंफोटेनमेंट स्क्रीन है। हालांकि मेरा हाथ वगैरह आराम से पहुंच रहा था, पूरे मैं स्क्रीन को कंट्रोल कर सकता था, मतलब कि अगर चाहे मुझे ऊपर लेफ्ट कॉर्नर टच करना हो इंफोटेनमेंट का या नीचे राइट कॉर्नर टच करना हो, मैं ईजिली सारी चीज़ों को हैंडल कर रहा था। मगर कंडीशन ये है कि अगर मैं हाई स्पीड में और अगर मैं सोलो ड्राइव कर रहा हूँ तो टच में थोड़ा सा प्रॉब्लम आएगा। एक्यूरेट जगह पर टच करेंगे तो आपका सामने से ध्यान हंड्रेड एंड टेन परसेंट भटकेगा भटकेगा, तो वो मेरे को एक थोड़ा सा यार यहाँ पर ड्रॉबैक लगा इसके अंदर। दूसरा, आप लोगों को गाड़ी के अंदर सनरूफ तो मिली जाती है, जैसा कि आप लोग ऊपर देख ही रहे हैं। और जो भाई इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है या फिर इंस्ट्रूमेंट कंसोल है, अल्टीमेट चीज़ है भाई, अल्टीमेट। मैं सही बता रहा हूँ कि इसका जो इंस्ट्रूमेंट कंसोल है इसके अंदर अगर आप लोग कुछ भी चीज़ देखेंगे सब कुछ डिजिटली मिलेगा। और ये यहाँ पे टोयोटा की ग्लेंज आ गई थी, बताना आप लोग इसकी जो कॉम्पिटिटर आते हैं उसके ऊपर आपको कंपैरिजन वीडियो देखना है। अगर आप लोग कहोगे तो मैं बना दूंगा, बाकायदा साइड में गाड़ी खड़ी करके प्रॉपर बढ़िया तरीके से कंपेयर करेंगे, जो चीज़ सामने दिखेगी वो बता दूंगा। वेल, जो इसके अंदर आप लोगों को एक चीज़ और बताता हूँ मैं इंफोटेनमेंट में ही, कि अगर कोई नोव वगैरह होती है ना, वो थोड़ी सी यार सहूलियत वाली चीज़ हो जाती है, तो इसके अंदर नोव नहीं है, तो वो मेरे को थोड़ा एक प्रॉब्लम लगा कि यार अगर आप लोग हाई स्पीड में ड्राइव कर रहे हो, आपको कुछ चीज़ चेंज करनी है स्टीयरिंग से, चलो आप गाना वगैरह चेंज कर लोगे, म्यूट कर लोगे, वॉल्यूम भी अप डाउन कर लोगे, बाय the way अगर आपको कोई चीज़ टच करनी है तो वो वहाँ पर थोड़ी सी इनकन्वीनियंस आप लोगों को हो सकती है। यहाँ पे सेफ्टी पर्पज़ से यहाँ पे hyundai ने एक चीज़ गाड़ी के अंदर बहुत ज़बरदस्त दे रखी है, जैसे कि आपकी गाड़ी में आपने ब्लूटूथ कनेक्ट नहीं करा और आपने गाड़ी को लेके चल दिए, तो आप अगर आपकी गाड़ी मूविंग है या फिर मतलब आपकी गाड़ी चल रही है तो आप ब्लूटूथ कनेक्ट नहीं कर सकते। आपको ब्लूटूथ कनेक्ट करने के लिए आपको आपकी गाड़ी को रोकना पड़ेगा, स्टैंड बाय पोजीशन पर लाना पड़ेगा, देन आपकी गाड़ी के अंदर ब्लूटूथ कनेक्ट होगा और वीडियो तो प्ले होगी ही नहीं। और ऐसा भी नहीं है कि रोक दोगे तो आपको फिर ब्लूटूथ कनेक्ट हो जाएगा, रोकने के बाद आपको आपका जो हैंड ब्रेक है ना उसको ऊपर करना पड़ेगा, देन आपकी गाड़ी के अंदर आपका ब्लूटूथ कनेक्ट हो सकेगा। तो इन कुछ सेफ्टी FEATURES का यहाँ पे ध्यान रखते हुए hyundai ने i20 के अंदर मतलब काफ़ी अच्छा काम करा है। और जब यहाँ पे मैं आपको अच्छे तरीके से गाड़ी थोड़ी सी हाई स्पीड पे चला के दिखाता हूँ, ठीक है, यहाँ पे मैं अराउंड आप लोगों को हंड्रेड टेन, हंड्रेड ट्वेंटी के आसपास चला के दिखा दूंगा, जिसमें कि मेरे को काफ़ी सारी चीज़ें समझ में आ गई थी। जैसे कि रोड के ऊपर छोटे मोटे बम्प नहीं आते, कहीं पे फ्लाईओवर से आप गाड़ी नीचे उतारते हैं तो छोटे मोटे बम्प आते हैं, उन जगहों पर अगर मैं अपनी बलेनो से कंपेयर करके बताऊँ तो मेरे को बलेनो काफ़ी बार अनस्टेबल लगती है। ऐसा लगता है कि अगर मैं पैनिक ब्रेकिंग कर दूँ या हल्का सा स्टीयरिंग लेफ्ट या राइट रोटेट कर दूँ तो गाड़ी मतलब कह सकते हैं कि थोड़ा बहुत रोड से ग्रिप आउट कर सकती है, इधर उधर जा सकती है। बट i20 से अगर मैं कंपेयर करके बताऊं तो इसके अंदर लिटरली, लिटरली मेरे को एक परसेंट भी ऐसा नहीं लगा कि अगर मैं हाई स्पीड में इसको इधर उधर से जिगजैग करूंगा या फिर ओवरटेक करके लेफ्ट राइट निकालूंगा तो गाड़ी अनस्टेबल होगी या फिर छोटे मोटे बम्प पे आएगी तो ऊपर नीचे कूदेगी। इस टाइप की मेरे को इस गाड़ी के अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं लगी है, क्योंकि भाई गाड़ी के जो एरोडायनामिक्स है काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त तरीके के हैं। तो मैं देखो आपको दिखा ही रहा हूँ, अब देखो गाड़ी इस टाइम पे अच्छी खासी स्पीड पे चल रही है। I think आप लोगों को वीडियो में नहीं पता चल पा रहा हो क्योंकि भाई बिल्कुल मतलब वीडियो सिक्सटी एफ पी एस पे शूट होती है तो आप लोगों को वीडियो के अंदर पता नहीं चलेगा कि स्टेबिलिटी कितनी सही आ रही है, बट थोड़ी बहुत मोशन आने से आप लोग शायद समझ जाओ। अगर मैं नेक्स्ट चीज़ के बारे में बात करूँ, इसका मैं बलेनो से कंपैरिजन करके बताऊँ तो भाई इसकी सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ लगी मेरे को स्टीयरिंग व्हील का रिस्पॉन्स, दूसरा गाड़ी की स्टेबिलिटी, थर्ड गाड़ी के अंदर जो A B S, E B D front के डिस्क ब्रेक आते हैं और भाई इतना ज़बरदस्त तरीके से भाई परफॉर्म करते हैं, उसका भाई कोई तोड़ नहीं है। एसी का रिस्पॉन्स गाड़ी का काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त था, ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल हमने ऑन कर रखा था। मौसम भी अब ठीक ठीक होने लग गया तो इतना ज़्यादा मतलब यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ी, बट इस टाइम पर गाड़ी की जो स्पीड थी अच्छी खासी थी। स्टीयरिंग आप लोगों को टिल्ट और टेलीस्कोपिक बेस वेरिएंट छोड़ के सब में देखने के लिए मिल जाएगा, मतलब कि मैगना छोड़ के उससे ऊपर वाले जितने वेरिएंट है सब में आपको टिल्ट और टेलीस्कोपिक आ जाएगा। और जो इंस्ट्रूमेंट कंसोल है वो भी आप लोगों का बेस वेरिएंट छोड़ के ऊपर के सारे वेरिएंट में प्रॉपर डिजिटल आता है। और बीच की जो आपकी एम आई डी है वहाँ पे आप लोगों को करंट माइलेज वगैरह दिखाती है। मैंने जब गाड़ी को चलाया था मुझे 9.2 की करंट माइलेज आ रही थी। ऑब्वियसली यार देखो ये TEST DRIVE व्हीकल होते हैं, इसको काफ़ी अच्छे अच्छे लोग भी चलाते हैं, काफ़ी ऐसे लोग भी चलाते हैं जो सीख रहे हैं, काफ़ी ऐसे लोग भी चलाते हैं जिनको हाई आरपीएम पे चलाने की आदत होती है। तो इसके माइलेज को आप लोग एक्यूरेट मत समझना। यहाँ पे क्लेम कर रहा है HYUNDAI कि आपको अच्छी खासी माइलेज मिल जाएगी, तो आप लोग मान के चलो कि हाँ आपको गाड़ी से अच्छी खासी माइलेज मिल जाएगी। अब अगर मैं आप लोगों को ओवरऑल बताऊं तो मेरे को i20 की TEST DRIVE के बाद कोई कौन सी ऐसी चीज़ है जिसमें मज़ा नहीं आया, तो बस वो सिर्फ एक यही चीज़ है कि अगर इंफोटेनमेंट की जो स्क्रीन है उसके जो बटन्स में वहाँ पे कोई गोल वाली नोब आ जाती ना तो वो थोड़ा सहूलियत वाली चीज़ हो जाती। और अगर आप लोग किसी को ओवरटेक करना चाहते हैं, हाईवे पर आप लोग किसी को ओवरटेक करने के लिए इंडिकेटर देना चाहते हैं, तो आप इंडिकेटर थोड़ा सा नीचे करो, पूरा नीचे मत करो, थोड़ा सा करो, तो थ्री टाइम आपका इंडिकेटर ब्लिंक करके ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएगा। तो ये हाईवे पर हाई स्पीड में अगर आप लोग ये चीज़ करना चाहते हो तो ये काफ़ी सही चीज़ है। और भाई बॉस के जो स्पीकर आते हैं इसके अंदर सेवन स्पीकर, भाई साहब अल्टीमेट चीज़ है। आप लोग ये लगा लो, जब बेस आ रहा था ना, आप लोग अगर ओ आर वी एम देखोगे, अभी हल्का सा ओ आर वी एम के ऊपर फोकस डालो, ओ आर वी एम वाइब्रेट कर रहा है। क्यों? क्योंकि भाई साहब इसका जो सब वूफर है जो इसके बूट में लगा रखा है, भाई गजब चीज़ है लिटरली। बॉस मतलब आप में से काफ़ी लोग ऐसे हैं ना जो ठीक ठाक म्यूज़िक सुनना पसंद करें, जैसे कि मैं हूँ, मेरा टेस्ट इतना है कि हाँ थोड़ा हाई म्यूज़िक होगा तो मुझे मज़ा आता है, मैं हाई एंड भी सुन सकता हूँ, बट हाई एंड फिर भी सर में दर्द कर देता है। बट जो ये वाला है भाई बहुत बढ़िया है। अगर अब मैं, अब मैं यहाँ पे आप लोगों को इस गाड़ी के टर्निंग रेडियस के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे मैंने गाड़ी को प्रॉपर रोटेट करा, आप लोग देख लो भाई किस हिसाब से मैं स्टीयरिंग को रोटेट कर रहा हूँ और अपने आप अपनी पोजीशन पे आ जाएगा जैसे मैं स्टीयरिंग को छोड़ूंगा। ये देख लो भाई पूरा अपने आप ऑटोमेटिकली एकदम अपनी पोजीशन पे आ गया जैसे मैंने एक्सेलरेशन करा। तो स्मूथ जो स्टीयरिंग व्हील होते हैं ना, जो बटरी स्मूथ होते हैं, उनका एक पॉजिटिव सॉफ्टर साइड चली जाती है। ये चीज़ काफ़ी मतलब प्लस पॉइंट में गिनूंगा मैं इसको कि मतलब ईजिली आप लोग इसको मैनोवर कर सकते हैं, ईजिली आप लोग इसको संभाल सकते हैं। क्रूज़ कंट्रोल भी मैंने टेस्ट करा था, ईजिली क्रूज़ कंट्रोल भी वर्क कर रहा था। मेरे हिसाब से अगर कोई 1.2 लेना चाहता है तो भाई मेरी तरफ से ग्रीन सिग्नल है इस गाड़ी के लिए। आप लोग जाके देखो, चला के देखो, अगर आपको लगता है कि हाँ यार पावर कम है तो भाई 1.0 टर्बो ले लो, 120 पी एस की पावर है, पूरा डीजल वाला मजा देगा वो वाला इंजन तो आप लोगों को। ऑब्वियसली थोड़ी सी माइलेज कम देगा 1.2 के कंपेरिजन में, क्योंकि वो टर्बो के साथ आएगा तो इनिशियल स्टेज से ही आप लोगों को ज़बरदस्त वाली पावर मिलेगी। बट भाई मैं सेटिस्फाई हूँ, HYUNDAI ने i20 को काफ़ी ज़्यादा मतलब बढ़िया तरीके से रिट्यून करा है, इंजन अच्छा है, अगर कोई चलाना चाहता है, TEST DRIVE लेना चाहता है, तो आप लोग अपने नियर वाले किसी भी शोरूम पर विजिट कर लो, TEST DRIVE लेके देख लो। गाड़ी ओके रिपोर्ट है, मेरी तरफ से ग्रीन सिग्नल है। अगर कोई लेना चाहता है तो ले लो। और मेरे एक भाई हैं जो राजस्थान से, उन्होंने गाड़ी लिया, उनका ही मैं थोड़ा सा एक्सपीरियंस पूछूंगा अपने WhatsApp ग्रुप में। अगर आप लोगों को जानना है तो आप लोग ज्वाइन कर लो, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दो। कोशिश करिए आप लोगों के लिए सबसे पहले TEST DRIVE का एक डिटेल वीडियो लाने के लिए। अगर लगता है कि सबसे पहले आ गया तो कर दो like, share, subscribe and also press bell icon. मिलते हैं ऐसी किसी अमेजिंग वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय। और सेकंड हैंड कार मतलब अपनी पुरानी गाड़ी को बेचना चाहते हो तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा एक बार CARS24 ट्राई कर लेना। डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, अपनी APPOINTMENT अभी के अभी आप लोग बुक कर सकते हैं। तो मिलते हैं ऐसी किसी अमेजिंग वीडियो में, इसका डिटेल वीडियो भी।